नमस्कार बच्चों, मैं नीलम गुप्ता, आपकी हिंदी टीचर। आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं का पाठ तीन, जिसका शीर्षक है बस की यात्रा। और इस पाठ के लेखक हैं हरिशंकर परसाई। जैसा कि इस पाठ के शीर्षक से ही पता चल रहा है बच्चों कि इस पाठ में बस की यात्रा के बारे में बताया जा रहा है। बस की यात्रा नामक पाठ जो है एक व्यंग्यात्मक शैली में लिखा गया है और इस पाठ के माध्यम से यह बताया गया है कि जो प्राइवेट बस कंपनियों के मालिक होते हैं, वो कैसी कैसी खटारा बसों को चलाते हैं। क्यों चलाते हैं? क्योंकि उन्हें अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त हो और वे अधिक मुनाफा कमाने के चक्कर में यात्रियों की जान के साथ खिलवाड़ करने में भी संकोच नहीं करते हैं। तो आइए अब हम पाठ का सार शुरू करते हैं। लेखक और उनके चार साथियों को जबलपुर जाने वाली ट्रेन पकड़नी थी। उन्होंने बस से पन्ना और उसी कंपनी की बस से सतना जाने का कार्यक्रम बनाया। वे सुबह पहुँचना चाहते थे। क्यों पहुँचना चाहते थे? क्योंकि उनमें से दो मित्रों को जो है काम पर पहुँचना था, यानी उन्हें ऑफ़िस ज्वाइन करना था। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफ़र नहीं करते। लेखक ने बस को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। बस जो है खूब वयोवृद्ध थी। वयोवृद्ध मतलब एक बूढ़ी स्त्री की समान, यानी किसी वृद्धा की तरह वो सैकड़ों वर्ष पुरानी हो चुकी थी। उसे देखकर लगता था कि यह चलेगी भी या नहीं। वास्तव में यह बस तो जो है अब पूजा के योग्य हो गई है। इस पर सवारी कैसे की जाए? बस कंपनी के हिस्सेदार साहब भी उसी बस से यात्रा कर रहे थे। उनका कहना था कि बस एकदम ठीक है और अच्छी तरह से चलेगी और हिस्सेदार साहब ने लोगों को विश्वास दिला दिया। बस की दशा देखकर लेखक और उनके मित्र यह तय नहीं कर पा रहे थे कि बस से जाया जाए या नहीं।
उनके साथ उनके एक डॉक्टर मित्र भी उसमें सफ़र कर रहे थे। तो डॉक्टर मित्र ने कहा कि यह बस जो है नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है। और जो लोग लेखक को मतलब वहाँ छोड़ने आए थे, वो इस तरह से देख रहे थे जैसे कि वह लेखक को अंतिम विदा दे रहे हों। बस के चालू होते ही सारी बस जो है हिलने लगी और खिड़कियों के सारे कांच जो है गिरने की स्थिति में आ गए। लेखक को डर लग रहा था कि कहीं कांच लेखक के ऊपर ना गिर पड़े, यानी लेखक को चोट ना लग जाए। तो लेखक जो है खिड़की से दूर सरक कर बैठ गया। लेखक को लग रहा था कि सारी बस ही इंजन बन गई है। अब बस जो है सचमुच चल पड़ी थी। बस को चलता हुआ देखकर उसे गांधी जी के असहयोग आंदोलन की बात याद आ गई कि जिस तरह अंग्रेज़ों की गलत नीतियों का कोई देशवासी यानी सहयोग नहीं कर रहा था, उसी प्रकार बस के अन्य भाग भी उसका सहयोग नहीं कर रहे थे। उसकी हिलती बॉडी को देखकर लेखक को लग रहा था कि बॉडी बस को छोड़कर आगे भागी जा रही है या बस जो है अब आगे आठ दस मील चली ही थी कि उसके सारे भेदभाव मिट गए। उन्हें यह समझ में नहीं आ रहा था कि हम सीट पर बैठे हैं या सीट हम पर बैठी है। अचानक से जो है बस अब रुक गई और उन्हें मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। तो ड्राइवर ने क्या किया? ड्राइवर ने जो है पेट्रोल को बाल्टी में निकाल करके बगल में रख लिया और नली डालकर यानी पाइप डालकर इंजन में भेजने लगा। थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार साहब मतलब लेखक को लग रहा था कि अब कि बस कंपनी के हिस्सेदार साहब जो है इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएँगे। जैसे माँ बच्चे के मुँह में दूध की शीशी से दूध पिलाती है। अब जो है बस की रफ्तार जो है पंद्रह बीस मील हो गई थी। लेखक को उसके किसी भी हिस्से पर भरोसा नहीं था। उन्हें लग रहा था कि इसका ब्रेक फेल हो सकता है या इसकी स्टेयरिंग टूट सकती है और लेखक जो है पेड़ों को देखता तो डर लगता कि कहीं बस जो है इन पेड़ों से ना टकरा जाए।
आगे उसे झील दिखी तो वह सोचने लगा कि कहीं बस इसमें गोता ना लगा जाए। एकाएक बस जो है फिर से रुक गई। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें यानी उपाय किए, फिर भी वह बस नहीं चली। बस कंपनी के हिस्सेदार साहब इस बस को फ़र्स्ट क्लास बता रहे थे और कह रहे थे कि यह तो इत्तेफाक की बात है, यानी यह तो संयोग की बात है कि आज ये बस जो है अचानक खराब हो रही है। क्षीण चांदनी में, यानी कमज़ोर जो रोशनी धीमी हो जाती है, कम हो गई थी और उसकी रोशनी भी कम हो गई थी। जैसे धीरे धीरे किसी वृद्ध महिला की रोशनी कम हो जाती है, वैसे ही यानी इस बस की लाइटें डिम हो गई थी। और अन्य गाड़ियों के आते जाते वह जो है किनारे पर खड़ी हो जाती थी। बस कुछ दूर चली ही थी कि एक पुलिया पर जाकर उसका टायर फिस हो गया, यानी उसका टायर फट गया और बस झटके से रुक गई। यदि बस स्पीड में होती, लेखक कह रहा है कि यदि बस स्पीड में होती तो वह जाकर के नाले में गिर सकती थी। लेखक बस कंपनी के हिस्सेदार साहब को श्रद्धा भाव यानी आदर पूर्वक देख रहे थे। उसके जैसे उत्सर्ग यानी त्याग की भावना अत्यंत मुश्किल थी, यानी किसी वस्तु को त्यागना बहुत मुश्किल होता है, उसी तरह से वह अपनी जान की परवाह किए बिना इस बस से सफ़र किए जा रहा था। उसके साहस और बलिदान की भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा था। उसे तो क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए था। बस के नाले में गिरते, गिरने से यदि यात्रियों की मृत्यु हो जाती तो देवता बाहें पसारे उसका इंतज़ार करते और कहते कि वह महान आदमी आ रहा है जिसने अपनी जान दे दी, पर टायर नहीं बदला। दूसरा टायर लगाने पर बस फिर से चल पड़ी। लेखक और उनके मित्र पन्ना यानी पन्ना या कहीं कहीं भी जाने की उम्मीद छोड़ चुके थे। उन्हें लग रहा था कि पूरी ज़िंदगी इसी बस में बिताकर उस लोक को चले जाना है। इस धरती पर उनकी कोई मंजिल नहीं है। वे चिंता छोड़कर आराम से बैठ गए।
जैसे अपने घर में बैठते हैं, वैसे ही वे बैठ गए और चिंता छोड़कर हँसी मज़ाक में शामिल हो गए। तो बच्चों, आशा है कि मुझे आपको ये पाठ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।